प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी आज नमांकन दाखिल करेंगे पंडित गणेश्वर शास्त्री, बैजनात पतेल, लालचंद कुश्वाहा और संजे सोनकर होंगे आपको बता दे पी-म दश्वरश्वनेद गाट और काल भहरो मंदिर में पूजा करने के बाद वारनसी कलेक्टरेट पहुँचेंगे और ग्यारा बच कर पैतालिस मिनट से बारा बचे के बीच में अपना नॉमिनेशन फाइल करेंगे पी-म के नमांकन में ग्रेमंत्री अमिट शाहा, राजनात सिंग समेद बारा राज्यो के सी-म भी मौचूद रहेंगे आगे बढ़ रहे हैं, दूसरी ब्रेकिंग आपको बता दे, लोगसभा चुनाव में प्रचात प्रिसार को लेकर पी-म मोदी आज एक बार फिर से जारखन दोरे पर होंगे कोडर्मा लोगसभा चुनावी जन सभा को सम्भोधित करेंगे इस सीट से NDA प्रतियाशी अन्यपूर्णा देवी के पक्ष में मतदान की अपील करेंगे आपको बता दे, कोडर्मा और हजारी बाख लोगसभा चुनावी को मतदान होगा आगे बढ़ रहे हैं तीसरी ब्रेकिंग के साथ केंदरे ग्रीही एवं सहकारिता मंतरी अमित शाहा आज पश्चिम मंगाल और जेपी नड़ा अमेठी में चनाव पर चार करेंगे शाह पश्चिम मंगाल की बनगाओं लोगसभा सीट पर धाई बजे जनसभा को संभोधित करेंगे और शान चार बजे उलूबेरिया लोगसभा सीट पर रेली कर बीजेपी के पक्ष में मतदान की अपील करेंगे मैं जेपी नड़ा तो पहर तीन बच गर चालिस मिनट पर अमेठी में विशाल जनसभा को संभोधित करेंगे अगे बढ़ रहे हैं अगली बेकिंग के साथ आपको बता दे चौथी ब्रेकिंग आज प्रियंका गांधी अमेठी में और राहूल अखलेश जहांसी में चरा प्रिशार करते नसर आएंगे जहांसी में इंडिया गडबंधन के उमिद्वार के लिए राहूल गांधी और अखलेश की दोपहर दो बज़े सयुक्ति जनसभा होगी और ये रैली इंडिया गडबंधन के प्रतियाशी पुर्व केंद्रे मंतरी प्रदीप जैन आदित्य के समर्थन में होगी वहीं अमेठी से प्रियंका गांधी आज शाम साथ बज़े तक ताबटोड रैलिया और जन संपर कभियान के जरिये प्रचार को सार करती नजर आएंगे आगे बढ़ रहे हैं पांच वी ब्रेकिंग आपको बता दे लोकसबा चुनाव के चौते चरण में सरसथ दशमलब साथ एक फीसिदी मतदान हुआ चौनाव आयोग ने आकड़ों के मताबिक पश्चिम बंगाल में सबसे ज्यादा 78.44 फीसिदी मतदान की खबर सामने आई हैं आकरे जारी किये हैं जमु कश्मीर में 37.98 फीसिदी बोटिंग हुई आंध्य प्रदेश में 78.25 फीसिदी बिहार में 57.06 फीसिदी मतदान हुआ जारकंड की बात कर ले तो यहां 65.31 फीसिदी और मध्य प्रदेश में 70.98 फीसिदी मतदान महराश्ट्र में इस बार बिरफ्तार कम 69.64 फीसिदी मतदान हुआ है वहीं यूपी की बात कर ले तो यहीं मतदान प्रतीशत 58.05 फीसिदी रहा आगे बढ़ रहे हैं अगली ब्रेकिंग आपको बता दे दिली के सीम अर्वन के जिवाल और पंजाब के सीम भगवन तमान आज कुरुक्षेतर में प्रचार करेंगे और इंडिया गडबंधन के उम्मिदवार डॉक्टर सुशील गुपता के समर्थन में रोडशो करेंगे दोपहर साड़े बारा बजे ये रोडशो होगा और ठाई बजे तक पहवा चौकपर और शाम पांच बजे शहबाद इलाके में रोडशो के जरी ही प्रचार होगा राद और गुगा मेरी चौकपर शाम साड़े च्छे बजे रोडशो का समापन होगा आगे बढ़ वे हैं साथवी ब्रेकिंग दिली शराब नीती मामले से जुड़े मनी लॉंडरिंग केस में आरोपी दिली के पुर्व उपमुखे मंत्री मनेश सिसोधिया की जमानत याचिका पर आज सुनवाई होनी है सिसोधिया की जमानत याचिका पिछले दिली हाई कोट ने ईडी और सीबियाई को नोटिस जारी कर इस पर जवाब मांगा था आपको बता दे कि सिसोधिया को फरवरी 2023 में सीबियाई ने और बाद में ईडी ने ग्रफतार किया था आगे बढ़ रहे हैं आर्टवी ब्रेकिंग आपको बता दे जारकन सरकार के मंतुरी आलमगीर आलम की आज एडी के सामने पेशी होनी है आलमगीर के नीजी सचेव संजीव लाल के घर से करोडो कैश बरामत की मामले में प्रवरता निदेशाले ने पूछताज के लिए आलमगीर आलम को समन भेजा है पैसे में आज उनकी पेशी हो सकती है और आपको ये भी बता दें कि आलमगीर आलम के पीए संजीव लाल के घरेलू सहाइक जोहांगीर आलम के ठिकानों से 35 करोड रुपे मिले थे संजीव लाल और जोहांगीर आलम को इजी ने गिरफतार किया था अगली नौवी ब्रेकिंग बिहार के पूर्व डिप्टी सीम सुशील मोदी का पार्थिव शरीर बारब जेप पटना आएका और वहां से सीधे राजेंद्रू नगरस्थित आवास पहुचेगा फिर उनका पार्थिव शरीर अंतिम दर्शन के लिए बीजेपी ऑफिस और ब अगी बढ़ रहे हैं दसवी ब्रेकिंग मुंबई से जहां तेज आंति ने किस तरह से भारी तबाही मचाई है घाटकोपर इलाके में 100 फुट लंबा होर्डिंग गिरने से 14 लोगों की मौत हो गए हादसे में 40 से ज्यादा लोग खायल हुए है और जो खबर मिल रही है फि झाल